हेलो एवरिवन गुड मॉर्निंग वैलकम बैक टू माइटूब चैनल कैसे हैं आप सब जैमाता दी और आज है भूली तो मैं आप लोगों को विश्ख कर रही हूं है पी होली वैसे वीडियो मेरे बात में जाएगा मॉर्निंग का टाइम है अब 20 के उटी हूं है और भी करना है अगर थोड़ी सी लेट हो गई ना तो मेरे कम नहीं दूलेंगे डेली का यह ऐसे हो रहा है सारा काम हों से कपड दोने के वारी आती है तो इसमें रुख जाती हुआ रहा दे छोड़ दे दिएं तो याम बाद के भी तीन चोड़ी है और मेरे भी हस्पenda के भी तो फिली पहले मैं हलके हलके से कपड डल लगाती हूँ मश्चीन गाती हुँ न इसी परपस से मैंने अट्रमेटिक मशीन नहीं ख़िए था क्योंकि मुझे पता था कि एक सारे कपड़े हम एक बाद डाल देंगे तो इतनी बड़ी मेरी फैमिली है नहीं कि मैं तलो एक हर दीन में इतने कपड़े कठे करूं इसके अंदर क्या है एक कपड़े भी धोलो दो क कपड़े भी धोलो है ना इसमें सर्फ भी बदबाद नहीं हो तो इसमें सुना कि सर्फ बहुत जादा बरबाद होता है अब इसमें कि जैसे मैंने पहले मुझे लाइट कपड़े दोलने जैसे टीशेट वगए लाइट कलर के कपड़े तो वह डाल दोंगी फिर उसको निक कैसे मैं धोती हूं कपड़े तो जो एटमेटिक मशीन होती है वह तो आप लोगों को पता ही है उसमें बस एक बारी जितने भी कपड़े डालने हैं आपको दूल मैंने नहीं लिया मैंने पूछा तपने सिस्टर से तुसने बिल्कुल मना कर दिया हजबन तो जित कर रहे थ श्रुद मेरे दोल जाएगी जब तक में अधर आलो चील रही हूं तो आपको पता ही हैं कि हम लोग है मैं वेजी नॉन वेजिटेरियन हूं मेरे हस्बन वेजिटेरियन है तो हुली वाले दिन वासे बहुत सब अधिक तर लगर में लोग बनाते हैं बट मैं मेरे मैं मैं होली में नॉन वेज जब समय शादी हूं तो नॉन वेज्ज में नहीं बनाती हूं चूंकि कि एक तो आज कर दिन इतना बिजी होता है इंसान दोग को सब्स jeffy, में अजाने कुल्ब बाब अगया थे तो में लेने लग रही हूं है और मेरा ने तुस में किसी में दही बड़ी और घोल है किसे पुए का कोवल है ह James 14th मेर कुछ नइए फिरन तो पूरा एक किलो दूदे कभी कुछा है कभी कभी एक्षट्र नहीं होता है पनी जाता है तो यह समय तो डूर से आते हैं दूसरे काम से दूदी कि लाते हैं तो filter कि बर्गर इसके बड़ा मेहनत वाला काम था मेरा मंदीर को साफ करना तो मैंने मंदीर को साफ कर लिया है भगवाण जी के लिए कपड़े धूल दिये मैंने माला भी धो दिये तो सब सूख रहे हैं च्छत पे क्योंकि आज मौसम बहुत जादा खराब है बारिश कभी भी आ सकती है भगवाण जी को फिर गुलाल कब लगाओंगी फिर इदर बच्चे भी बाबु खेलने लना शुरू कर देगा तो मैंने कहा चलो कोई वाद नहीं मैंने एक कपड़ा विछा दिया है और भगवाण जी के कपड़े कल पहनाओंगी जब सूख जाएंगे तो नहीं पर मैं कै कुछ खाते पीते हैं तो मैं सब मतलब लगनाने के वा सबसे पहले मांग भरनी जरूरी होती है और आसा यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रशाद निकाली और इसमें थोड़ सा पानी था तो प्रशाद अभी और ऐसा और कुछ नहीं तो मिश्री था तो मैंने चलो मिश्री सही भोग लाएंगे तो यहाँ पर तीन कलर के गुलाब गुलाल सवरी तो मैं आपको बताओं भी कि आज मैंने कितने रुपे में होली पर खरच किया और कितने रुपे में हमारी होली मन गई हमारी बहुत अच्छे से मन इए होली तो यह वीडियो वो दो पार्ट में जाने वाला है तो प्लीज आ शीजर का समान भी हम यूज करते हैं तो यह उसलिए में पूजा वाला समान नहीं काट कुछा यह थोड़ा सा थोड़ा थी यह थोड़ा पता नहीं कैसे नहीं फट रहती है तो घ्रियन वाले फट गी थी फट फोच अरां से यह या पर मैं निकाला ग्रीन या लो और देखे तो प्रवाले भी कितना अराम से फट गया बहुत ही सॉफट वाज से भी और रेड तीन कलर मैंने मंगाया है तीनों कलर है यह और तो आज थोड़े से मैंने दूद भी लिया है कि आज दूद कच्छा मैं अभी पूजा करने के लिए गिलिए मुझे लुद कि मैं गरम निंक था पूजा करने से पहले और सरस्वती में याको यलो कलर का घंडि शोगवान को घृन कलर का लक्षीमाता को रैड और यलो और राधा क्रिश्ण को घ्रीन कलर का ये तो अधिकर प्रत्वार है तो देखिए मैं आ गई हूँ अपने किचन में नहा धोकर पुजा पाट करते एक दमस्ती हो गई हूँ अब चलते हैं खाना मना बनाणे खूँ अपने लिए एक जाय भी पंतों नहीं की तो बस अपने लिए ही बनांगे पीने का घर मतलब अकेलीच से दो करने के लिए तो अभी मेरी सिटर ने कहा था फॉन करने के लिए तो हम चारा दिन अपने आपके उटने मनें क्यों लगी जाता है दांस करने के लिए तो मैंने पूजा कर लिया था और मैंने पूजा कर लिया था और मैंने कलर फगवान जी पिच्वाइब में दीबूल गई